जिस अमरूद पे फल आना बंद हो गए हैं या फलों का साइज छोटा हो गया है, उस अमरूद पर भी भर भर के जो है फल आएंगे। अमरूद में सबसे ज़्यादा समस्या आती है फलों में कीड़े पड़ने की। फलों में कीड़े पड़ जाते हैं, फूल फल बनने से पहले गिर जाता है या फल का साइज इंक्रीज ही नहीं होता। तो आपको सीजन में सिर्फ एक बार ये चीज़ यूज़ करनी है, इसके बाद आपके पौधे पे भर भर के फूल आएगा और जो फूल आया है वो फल में कन्वर्ट होगा ही होगा। साथ ही साथ फल पे बड़ी चमक आएगी। तो मैं दो तीन चीज़ें आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, वीडियो पूरा देखिएगा, पूरी जानकारी मिलेगी अगर आप अमरूद घर पे लगाए हुए हैं। देखिए, आपका अमरूद चाहे गमले में है, ज़मीन पर है, कहीं भी हो, तरीका यही रहेगा और इसके बाद आपके पौधे पे फल और फूल बढ़िया आएगा, बड़े बड़े साइज़ के हो जाएंगे। तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि अभी हम बरसाती सीज़न की जो है अमरूद की केयर करेंगे। तो जिस गमले में आपका अमरूद का पौधा लगा है उन शाखाओं की एक हल्की सी पिंचिंग कर देंगे, यानी कि आगे से उन्हें कट कर देंगे, उसकी ग्रोथ रोक देंगे। अब जितने भी फल बन गए हैं आपके पौधे पे, उन्हीं में पोषक तत्व जाएंगे। अब हमारा फल तो बन गया, लेकिन अब ये फल गिरे नहीं, इसके लिए हमें कहना ये है कि जिस गमले में आपका अमरूद का पौधा लगा है या ज़मीन पे लगा है, तो एक हल्के हाथों से गुड़ाई करेंगे। बहुत ज़्यादा गहरी गुड़ाई करने की आवश्यकता नहीं है, बस जो ऊपरी लेयर है सॉइल की वो ब्रेक हो जानी चाहिए, कुछ इस तरीके से। ये हो गया। अब देखो, मैं जो तरीका आपको बताने वाला हूँ ना, ये सदियों से खेतों में यूज होता हुआ आया है फलों में चमक लेने के लिए। फलों में कीड़े नहीं पड़ते और फलों का साइज बहुत तेज़ी से इंक्रीज होता है। तो इसके लिए आपको ये चीज़ लेनी है, ये हमारे घरों में मिल जाती है, बहुत सस्ती आती है। ये इससे घरों की पुताई की जाती है। ये है सफ़ेदी, कलई या चूना, और ये आपको बुझा हुआ लेना है, मतलब पानी डाल के इसे ठंडा कर लेते हैं। तो इसके बाद एक मिट्टी का बर्तन लीजिए और मिट्टी का ही बर्तन लेना है, इसमें प्लास्टिक या धातु का बर्तन नहीं चलेगा। 20 इंच के गमले के लिए 20 ग्राम ये चूना, 12 इंच के गमले के लिए 12 ग्राम चूना। इसी तरीके से जिस साइज़ का गमला है उस हिसाब से आपको ये चूना लेना है। ज़मीन के लिए आप 50 ग्राम ले सकते हैं। सीधा सीधा मटके में पानी डालना है और पानी यहाँ पर अच्छा साफ़ यूज़ कीजिएगा। अगर खारा पानी आपके यहाँ तो खारा यूज मत कीजिए, वरना पौधा सूख सकता है। एक लीटर पानी में ये बुझा हुआ चूना डालेंगे और अब इसे छोड़ देंगे पाँच से सात घंटे के लिए। देखिए, बुझा हुआ चूना इसलिए, अगर ये साबुत चूना होता तो 24 घंटे के लिए छोड़ा जाता है। इसे अभी हम छोड़ देते हैं और आप ट्रीटमेंट करेंगे कि हमारे पौधे पे कीड़े ही ना लगें। देखिए, इसके लिए आपको फंगिसाइड चाहिए होगा और यहाँ पर हमने साफ कंपनी का फंगिसाइड लिया है, आप किसी अन्य कंपनी का भी ले सकते हैं। एक लीटर पानी में पाँच ग्राम ये फंगिसाइड हमें मिलाना है। अच्छे तरीके से इसे घोल लीजिए।
मैंने अपने स्पेयर में ये फंगिसाइड डाल लिया है। ये फंगिसाइड आपको खाद बीज वाली दुकान पे मिल जाएंगे। और इसके बाद महीने में एक से दो बार जैसे ही फूल फल में कन्वर्ट होने लगे ना, तुरंत ही आपको इसका स्प्रे कर देना है। इससे आपके पौधों में फंगल इन्फेक्शन नहीं होगा, जो छोटे मोटे कीड़े हैं वो भी नहीं रहेंगे और पूरे सीज़न आपके पौधे में फिर कीड़े नहीं आएंगे। खासकर बरसाती सीज़न के जो अमरूद आते हैं उसमें तो आपको ये प्रक्रिया करनी ही करनी है। इसमें हम पेंट के पेंट भी करते हैं पौधों पे, वो भी आगे आपको दिखाएंगे। फ़िलहाल हमारा ये चूना हमने रखा था वो तैयार हो गया है। अब देखिए इसमें क्या करना है कि जो चूना नीचे बैठ गया है उसे नहीं छेड़ना है, ऊपर से पानी पानी निकाल लेना है। अब इस पानी में है कैल्शियम, जो कि अमरूद के पौधों के लिए बहुत अच्छा काम करता है। एक लीटर पानी में 100 एम एल ये चूना वाला पानी हमने मिला लिया है भैया, और ये बन गया अमरूद के लिए सबसे बढ़िया चीज़। केवल अमरूद में ये काम करता है, ध्यान रखिए। तो जैसे हम वाटरिंग करते हैं वैसे ही एक से दो लीटर पानी पंद्रह दिन में एक बार और सीजन में अधिकतम दो बार, उससे ज़्यादा नहीं दे देंगे। ये काम खत्म हुआ। अब आखिरी काम बचा है कि हमारे अमरूद से जो फल हैं वो बड़े-बड़े हो जाएं, उनमें कीड़े ना पड़ें, साथ ही साथ पौधा अगले सीजन के लिए भी दोबारा से फूल फल दे। तो दो केजी गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट लेना है और ये है भैया ह्यूमिक एसिड, और ये आपको सिर्फ पाँच ग्राम लेना है। ये ऑनलाइन बाज़ार मिल जाता है, खाद बीज वाली दुकान पे मिल जाता है। इस तरीके से डिब्बे आते हैं, पैकेट्स आते हैं, और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बहुत सारे इसके उपयोग हैं, डिटेल्स में आप गूगल कर लीजिएगा। फ़िलहाल हम यहाँ सिर्फ आपको दिखा रहे हैं कि एक किलो वर्मी कंपोस्ट में पाँच ग्राम ह्यूमिक एसिड हमने मिलाया है। अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और जिस गमले में आपका अमरूद का पौधा लगाया ना, उसमें ये एक किलो वर्मी कंपोस्ट और ह्यूमिक एसिड मिलाकर ऐसे दे देंगे। अब ये पूरे सीजन के लिए तैयार हो गया। आपने इसमें फंगिसाइड लगा दिया है, कैल्शियम की पूर्ति कर दी है, खाद की पूर्ति पूर्ति कर दी है, और ये ह्यूमिक एसिड आपकी मिट्टी को सोना बना देगा। गमले में अमरूद कभी ख़राब नहीं होगा, बड़े-बड़े अमरूद आएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके शेयर कीजिएगा, कोई शिकायत है कमेंट करें।